पढ़ा था मूली चैप्टर और अब हम करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर। यानी कि हिंदी में कहते हैं, क्या कहते हैं हिंदी में?
अब ऐसे आ आ इ ई भी
प्रश्न उत्तर, प्रश्न और उत्तर दोनों को मिला के प्रश्नोत्तरी हो जाती है प्रश्न। बातचीत के लिए मूली इतनी बड़ी कैसे हुई होगी? कैन यू थिंक क्या आप बता सकते हैं?
क्योंकि उसने बोला था कि इतनी तुम खूब बड़ी हो जाओ वगैरह वगैरह। उसने लिखा था कि
तो क्या इसका मतलब ये था कि मूली ने नाना जी की बातें सुन ली थी? हाँ? <laughs> क्योंकि यहाँ पे ऐसा ही लिखा हुआ है पार्ट में ना, वैसे मूली बड़ी होती है खाद और पानी देने से, ठीक है?
तो उसने ज़्यादा ज़्यादा पानी दिया, खाद भी दी और उसने बोला भी कि ऐसा ऐसा हो जाओ, ऐसा ऐसा हो जाओ।
हाँ उन्होंने बोला भी था मूली को, है ना? तो पार्ट हो गया इंटरेस्टिंग। नाना जी इतनी बड़ी मूली का क्या करेंगे?
उसे पका के खाएगी और क्या। खाने में डालेंगे।
नहीं, मूली को, मूली का होता है सैलेड, लेकिन मूली इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी है कि पूरे मोहल्ले में बांटी जा सकती है, है ना?
अरे मैं वही तो बोलने वाला
मूली का अचार बनाया जाता है।
अरे उसका क्या करेंगे?
से क्या क्या बनता है? बोलो।
मूली के पराठे, ठंडी ठंडी लस्सी बनती है, गर्मा गर्म पराठे बनते हैं
और? वेरी गुड,
और अचार बनता है टेस्टी टेस्टी।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा,
मैंने भी बताया है मैंने
बहुत अच्छा। और कभी कभी मूली की कोई लोग सब्जी भी बनाते हैं। मूली से बनी कौन सी चीज़ आपको पसंद है, बताइए?
मुझे वो पत्ते मुझे पस, पराठा पसंद है।
वेरी गुड। कहानी से इस वाक्य को पढ़िए। अच्छा बताओ बच्चों, नाना जी ने सभी गांव वालों को दावत के लिए बुलाया है। मूली के गरम गरम पराठे और ठंडी ठंडी लस्सी बनाने के लिए किन किन वस्तुओं की आवश्यकता होगी? मूली के गरम गरम पराठे बनाने के लिए किस चीज़ की आवश्यकता होगी?
सबसे पहले पता नहीं
गैस और
गैस
गैस और बर्तन
चूल्हा
बर्तन। वेरी गुड। और किससे बनता है पराठा?
और जो
मूली तो होगी, उसके अलावा
तेल तेल तेल
तेल या फिर घी,
तेल और घी।
और उसके अलावा सबसे जो मेन इंग्रेडिएंट्स, सबसे मेन जो वस्तु है वो आप यस आटा है ना।
आटा आटा आटा।
तो आटा सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी पराठे के लिए ना, आटे के अंदर ही तो भरा जाता है।
मैंने बोला था
वेरी गुड।
मैंने बोला था आटा।
भाग जा तू।
तो ये था कुछ आज का प्रश्न उत्तर, जो कि आप भी अपने बच्चों को पूछ सकते हैं उनका आईक्यू चेक करने के लिए और आईक्यू बढ़ाने के लिए, बुद्धिमत्ता बढ़ाने के लिए दिमागी पहेली आप उनके साथ खेल सकते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much, bye bye.